Hello everyone, welcome to all. तो आज के इस एपिसोड में हम लोग फाइनाइट वर्ब के बारे में समझेंगे, जो एक वेब सीरीज़ चल रही है ट्रांसलेशन की, उसी सीरीज़ में नेक्स्ट एपिसोड है। और यहाँ पर फाइनाइट वर्ब के वर्ब के बारे में जानेंगे कि हमें इसे कैसे यूज़ करना है और ये क्या चीज़ें होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फाइनाइट वर्ब के बारे में जान लें। तो फाइनाइट वर्ब एग्जैक्टली हम इसे कहते हैं मुख्य क्रिया, हिंदी में कहते हैं। और क्रिया का अर्थ है कि कोई भी काम होना। जब सेंटेंस में कोई काम हो रहा होता है, जैसे अगर हम दो सेंटेंस बोलें, दोनों में चीज़ें आप समझिएगा। मान लीजिए हम कहें कि ही इज़ अ बॉय, वह एक लड़का है। और दोबारा हम सेंटेंस बोलें ही इज़ रनिंग, वह दौड़ रहा है। तो इसमें एक में हमने कहा कि वह एक लड़का है और इसमें कोई काम नहीं हो रहा है, और दूसरे में हमने कहा कि वह दौड़ रहा है, तो उसमें एक काम कर रहा है, वो वो काम कर रहा है दौड़ने का। तो ये दो तरीके की चीज़ें आपने यहाँ देखी। तो दोनों में जो काम हो रहा होता है जिसमें, तो उसमें जो काम हो रहा होता है एग्जैक्टली उसका जो वर्ड होता है वही कहलाता है वर्ब। और उसको हम लोग जब मुख्य क्रिया कहते हैं तो इसका अर्थ ये हो गया कि वहाँ पर मुख्य काम वही है, यानी मेन वर्ब उसी को हम कहेंगे। बट यहाँ पे फाइनाइट वर्ब का क्या मतलब है? तो फाइनाइट वर्ब का मतलब ये है कि अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसके सीक्वेंस या रूप चेंज होते रहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग चलता है ये। तो इसी को हम लोग फाइनाइट वर्ब कहते हैं। अब जो हमें वर्ब मिलती हैं, कैसे यूज़ करना है सेंटेंस में, क्या उनका रोल होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। अगर आप ट्रांसलेशन सीखना चाहते हैं, अच्छे से सीखना चाहते हैं, तो आपको वर्ब और फाइनाइट वर्ब इन सब के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। ये पूरे ट्रांसलेशन का सबसे मेन पार्ट है। इसके बिना आप ट्रांसलेशन में हमेशा गलती करेंगे और सेंटेंस हमेशा गलत होंगे। तो इसलिए इस चीज़ को समझ लेना बहुत ज़रूरी है। अब वर्ब की बात करें तो वर्ब तीन फॉर्म होती हैं बेसिक तौर पे। पहला कहलाता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, दूसरा कहलाता है वर्ब की सेकंड फॉर्म और तीसरा कहलाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। मेन यही तीन फॉर्म होती हैं और इसके अलावा हम एक फॉर्म और देखते हैं जिसे हम आईएनजी फॉर्म बोलते हैं। एग्जैक्टली आईएनजी फॉर्म होते हैं, तो इसे भी हम आईएनजी फॉर्म के तौर पे कंसीडर करते हैं। बट यहाँ पर इसके साथ केवल आईएनजी लगता है और इसके साथ में शुरू में फर्स्ट फॉर्म ही रहती है। तो एक तरीके से हम इसे यही कह सकते हैं कि तीन मेन वर्ब फॉर्म होती हैं और एक आईएनजी फॉर्म होती है। इस तरह से इसे हम काउंट करते हैं। तो वर्ब की तीनों फॉर्म फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आपको याद ही करनी पड़ती है। इसके कुछ तरीके होते हैं जहां पर आपको पता होना चाहिए कि कैसे सेकंड फॉर्म बनाया जाएगा, कैसे फर्स्ट फॉर्म, कैसे थर्ड फॉर्म। तो कहीं-कहीं ये हेल्पफुल हो जाता है, बट ज़्यादातर आपको वर्ब की तीनों फॉर्म्स को याद करना पड़ता है और तभी आप सेंटेंस में उसका सही प्रयोग कर पाते हैं। वर्ब से हमें ये पता चलता है कि सेंटेंस के अंदर काम क्या हो रहा है, लेकिन वर्ब की फॉर्म से हम टेंस का फॉर्मेशन करते हैं। टेंस का फॉर्मेशन कहने का मतलब यह है कि अगर सेंटेंस को पास्ट में बना रहे हैं, फ्यूचर में बनाना चाहते हैं या प्रेजेंट में बनाना चाहते हैं, तो इस टेंस में जो मेन वर्ब होगी उसकी जो फॉर्म होगी वही डिपेंड करेगा सेंटेंस कैसा होना चाहिए। तो इस तरह से ये होता है। जब हम इसे <clears throat> सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो हमें कई तरह के उसके फॉर्म याद करने हैं और उसे लिखने हैं। लेकिन इसमें भी ग्रुप होता है, वर्ब में ग्रुप होता है। ग्रुप का मतलब यह है कि वर्ब की first form, second form, third form, तीनों फॉर्म में आप काफ़ी चेंजेस देखेंगे। और कैसे कैसे चेंजेस होते हैं इसे ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। इसको हम लोग group one, group two, group three के थ्रू समझेंगे कि कैसे क्या चीज़ लिखनी है। अगर हम बात करें ग्रुप वन की, तो ग्रुप वन में हमेशा उन वर्ड्स को रखा जाता है जो स्ट्रांग वर्ब कहलाती हैं। यहाँ पे आपको ग्रुप वन नहीं याद करना है, बल्कि ये याद करना है कि वर्ब की फॉर्म क्या है, बस इतनी चीज़। लेकिन स्ट्रांग वर्ब क्या कहलाती है ये पता हो आपको। तो स्ट्रांग वर्ब ये कहलाती है कि एग्जैक्टली जो वर्ड होता है, कोई भी शब्द, उसको जब हम सेकेंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म में लिखते हैं, जिसको हम पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं, तो यहाँ पर वर्ड्स में स्पेलिंग में काफ़ी चेंजेस हो जाते हैं। जैसे पहला लिखा जाएगा अवेक, अवेक का मतलब जागना, तो इसे जब हम सेकंड फॉर्म में लिखेंगे तो अवेक में ए जो लिखा हुआ है उसकी जगह ओ हो जाएगा और ये कहलाएगा अवोक। तो इस तरह से <clears throat> हम इसे सेकंड फॉर्म में बदलेंगे। बहुत से बच्चों के दिमाग में ये रहता है कि किसी भी फॉर्म में अगर वर्ब में हम ई डी लास्ट में लगा दें तो वो थर्ड फॉर्म बन जाता है या सेकंड, तो ऐसा नहीं होता है। अवेक में आप अवेक्ड कर देंगे, अवेक्ड कर देंगे थर्ड के लिए या सेकंड के लिए तो गलत होगा। तो हर एक फॉर्म में ई डी लगा के हम थर्ड फॉर्म या सेकंड फॉर्म नहीं बनाते हैं। हर एक का प्रोसेस और हर एक का फॉर्मेशन रूल्स अलग-अलग होता है, इसलिए तो जैसे कि यहाँ पर पूरा का पूरा वर्ड चेंज हो जाता है तो इसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रांग फॉर्म। इसी तरह से देखिए यहाँ पर चेंज होगा तो अवोक भी लिखते हैं थर्ड फॉर्म में और अवोकिन, अवोकर भी लिखते हैं। तो इस तरह से इसको हम लोग चेंज करते हैं थर्ड फॉर्म में। और जब आईएनजी फॉर्म में पहुंचता है तो अवेकिंग जो फर्स्ट फॉर्म है उसी में आईएनजी लगा दी जाती है इस तरह से। तो ये जो लिस्ट है आपको ये सारे के सारे वर्ब को याद ही करना पड़ता है। इसमें कोई फॉर्मेशन का रूल ऐसा नहीं है कि जो आपको अलग से बताया जाए कि इस तरीके का प्रोसेस अपना कर आप इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये सारी वर्ब याद ही करनी है। तो जो लिस्ट आपके सामने है इस लिस्ट को अगर आप यहाँ से नोट करना चाहते हैं तो पॉज करके आप नोट कर लें। इसके अलावा आपके पास कोई भी क्लास नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ की बुक है तो उसमें आपको वर्ब की फॉर्म्स आसानी से मिल जाएंगे और आप वहाँ से याद कर सकते हैं इसे। एंड then next group होता है, तो नेक्स्ट ग्रुप को हम लोग बोलते हैं स्ट्रांग वर्ब, बट इनका जो पास्ट, प्रेजेंट और जो इनका सेक्शन होता है थर्ड फॉर्म का, यानी पास्ट प्रेजेंट का एंड देन पास्ट पार्टिसिपल का, इसमें हम लोग वॉवेल्स में चेंजेस करते हैं। वॉवेल क्या कहलाता है? ए ई आई ओ यू, ये पांच वर्ड्स होते हैं वॉवेल, और इनके चेंजेस करके हम उन्हें सेकंड या थर्ड फॉर्म में जब चेंज करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं यहाँ पर स्ट्रॉन्ग वर्ब का सेकंड पार्ट। तो इसमें कैसे चेंजेस होते हैं वो भी देखें। जैसे अगर लिखा है अराइज, अराइज का मतलब होता है उठना, A R I S E, arise का मतलब उठना। तो इसे सेकंड फॉर्म में जब जाएगा तो लिखेंगे हम इसे arose, A R O S E. अब यहाँ पर जहाँ आई यूज़ था तो ये वॉवेल्स था, उसको चेंज करके ओ कर दिया गया तो यह भी वॉवेल है। इसी तरह से इसमें चेंजेस हो जाते हैं। एंड देन थर्ड फॉर्म में जब बदलते हैं तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म में आर के बाद जो ओ लिखा है उसको आई में चेंजेस वापस से कर देते हैं और एस के बाद ई एन जोड़ देते हैं यहाँ पर, तो अरोजन में थर्ड फॉर्म बन जाएगा ये। तो इस तरह से इसे लिखा जाता है। तो यहाँ पर आपको बेसिकली इनके अंतर को समझना है और इसके स्पेलिंग को समझना है। जब भी आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म को याद करें तो इसकी स्पेलिंग पर ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि आप जब एग्जाम में इस चीज़ को करेंगे या किसी क्वेश्चन में इसको पुट करेंगे तो आपको सही स्पेलिंग लिखना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए तो आपको स्पेलिंग अच्छे से पता होना चाहिए। ये भी यहाँ पर जो ग्रुप सेकंड है, आप चाहें तो इस वीडियो को पॉज करके यहाँ से सारे वर्ड्स को लिख सकते हैं वन बाय वन और इसे लर्न कर सकते हैं। इसके अलावा ये आपके बुक में इसकी भी लिस्ट मिल जाएगी जहाँ से आप इसे याद कर सकते हैं। एंड नाउ हम लोग देखते हैं कुछ ऐसे वर्ड्स को जिन्हें वीक वर्ड्स कहा जाता है। अब वीक वर्ड इन्हें क्यों कहा जाता है, इसका भी कारण है। इसका कारण यह है कि जनरली जो हम पैटर्न में देखते हैं वही तरीका यहाँ पे हमें दिखाई देता है। जैसे अगर हम लिखें अब्यूज़, अब्यूज़ जिसका अर्थ होता है गाली देना, तो उसका सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी लगाने की ज़रूरत है, बाकी कोई बड़ा चेंजेस नहीं होता, इसलिए ये बड़े वीक फॉर्म कहलाते हैं। कारण यह है इसमें सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा रहता है, तो हेल्पिंग वर्ब के थ्रू ही पता चलता है कि वर्ब की फॉर्म को यूज़ सेकंड में किया गया है या थर्ड में किया गया है, तो वहाँ पर उस केसेस में ये चीज़ें हमें पता चलती हैं। बट यह आसान याद करने में बहुत ज़्यादा आसान है, इसलिए आप जब इसे याद करोगे तो बहुत जल्दी याद हो जाएंगे और ये आप किसी भी सेंटेंस में यूज़ करेंगे तो बहुत आसानी से यूज़ भी कर पाएंगे। तो इसकी लिस्ट भी काफ़ी अच्छी और बड़ी है, आप इसको वन बाय वन डेली अगर टेन सेंटेंसेस टेन वर्ड्स याद करते हैं तो आपको बहुत जल्दी से ये पूरी लिस्ट याद हो जाएगी और आप सेंटेंस में इसका यूज़ कर पाएंगे। हर एक वर्ड्स को आप अगर ये सोचते हैं कि याद रखना बड़ा मुश्किल है तो practice makes a man perfect, you know well. तो उसकी चीज़ें आप जो भी वर्ड्स देखते हैं उनको आप सेंटेंस में वर्ड्स में प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको अपने आप से ये चीज़ें याद हो जाएंगी और नेक्स्ट टाइम आपसे इसमें कोई मिस्टेक्स नहीं होंगे। तो आई थिंक ये चीज़ आप आ, सभी लोग कर सकते हैं और काफ़ी इसमें से आपको वर्ब की फॉर्म याद भी होंगी, तो उसको भी आप लोग आसानी से कवर अप कर सकते हैं रिवाइज करके। एंड नेक्स्ट हम लोग देखते हैं लिस्ट जिसमें वर्ब की तीनों फॉर्म को हम एक जैसा देखते हैं, तीनों फॉर्म एक जैसी रहती है। यहाँ तक जो लिस्ट चल रही है सब सेम है, वही कि इसमें सेकंड और थर्ड फॉर्म एक जैसी रहती है तो इसको वीक कहा जाता है। क्या लिस्ट है, क्या वर्ड्स हैं, इनको आप पॉज करके नोट कर सकते हैं ताकि याद कर सके आप आसानी से। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप यहीं से नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें जिससे आपको आसानी रहेगी याद करने में। चलिए ग्रुप थर्ड देखते हैं। तो ग्रुप थर्ड में क्या होता है कि तीनों फॉर्म्स एक जैसी रहती हैं, तो आपको यहाँ पर समझना है ये वीक वर्ड्स ही हैं, बट इनमें सेकंड और थर्ड ध्यान से देखें तो फर्स्ट ध्यान से देखें तो तीनों में एक ही स्पेलिंग लिखी है, बट हमें ये पता लगाना पड़ता है कि ये सेकंड फॉर्म में, थर्ड फॉर्म में या फर्स्ट फॉर्म में है, तो इसे पता लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट किसी भी सेंटेंस में यूज़ करना बड़ा आसान है।
जब जैसे बेट का मतलब होता है शर्त लगाना, तो जब सेकंड फॉर्म में होगा तो भी इसे बेट कहा जाएगा, और जब ये पास्ट पार्टिसिपल में होगा तब भी इसे बेट कहा जाएगा। अब सेंटेंस में हम इसे कैसे यूज करते हैं, कहाँ सेकंड लगाना कहाँ थर्ड, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इस इंपॉर्टेंट चीज़ को हम नेक्स्ट में समझेंगे। अभी हम समझने, समझ लेते हैं कि ये वर्ब कैसे फॉर्म में है। तो इसमें तीनों फॉर्म एक जैसी रहती है। फिर उसके बाद में <clears throat> वीक में कुछ ऐसा एक सेक्शन भी आता है जिसमें सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में दो दो ऐसी वर्ब होती हैं जिनके दो दो फॉर्मेशन होते हैं। जैसे निट, निट का मतलब होता है बुनना, इसमें के जो है साइलेंट है, तो इसमें निट का मतलब होता है बुनना, और जब सेकंड फॉर्म में हम इसे लिखेंगे तो निट लिख सकते हैं, लेकिन इसे निटेड भी लिखा जाता है। तो ये दोनों ही केसेस को फॉलो करता है। अगर आप निट लिखते हैं तब भी ये सेकंड फॉर्म है, निटेड लिखते हैं तब भी ये सेकंड फॉर्म है। तो यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये इंग्लिश में ऐसे दो वर्ड्स दिए ही गए हैं जिसे आपको समझना होगा कि यहाँ पर ये इनके दो वर्ड्स मौजूद हैं। तो इस तरह से भी इसे यूज किया जाता है। तो आई होप कि वर्ब आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि वर्ब की फॉर्म कैसे होती है और क्या चीज़ें होती हैं। मेन इंपॉर्टेंट जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इसका यूज़ हमें कैसे करना और कहाँ करना, ये इंपॉर्टेंट है। बट अभी इसमें हेल्पिंग वर्ब भी समझ लेते हैं, उसके बाद इस पर डिस्कशन करेंगे कि कैसे हमें कहाँ यूज़ करना है। हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो स्टार्टिंग में मैंने इज़ एम आर के बारे में बताया था, जिसे हम लोग प्रेजेंट में यूज़ करते हैं, और विल शैल ये फ्यूचर में यूज़ करते हैं। तो क्या किसका अर्थ होता है ये आपको पता होना चाहिए। विल और शैल का यूज़ हम लोग फ्यूचर में करते हैं। देन इसी तरह से कैन और मे का यूज़ हम लोग कंडीशनल सेंटेंसेस को बनाने के लिए करते हैं, जहाँ पे इसका अर्थ होता है सका, इसके अर्थ के लिए। लेकिन इज़ एम आर का यूज़ हम लोग प्रेजेंट के लिए करते हैं, ये सेंटेंसेस होते हैं। बट इनको जब भी हम पास्ट फॉर्म में चेंज करेंगे सेंटेंस को, तो ये करस्पॉन्डेंस यानी अपने सामने वाले इसी वर्ड्स की तरह चेंज हो जाएंगे। तो विल हमेशा पास्ट में चेंज होकर वुड हो जाता है, शैल हमेशा चेंज होकर शुड हो जाता है, कैन हमेशा चेंज होकर कुड हो जाता है, मे चेंज होने के बाद might, is am are was और वर में बदलते हैं, एम और इज़ को वॉज में, आर को वर में, ऐसे करके पास्ट में चेंज कर दिया जाता है। तो ये यहाँ पे सेक्शन है। तो इतनी चीज़ें आई थिंक सभी को क्लियर हुई। चलिए अब वन लाइन में ये समझ लेते हैं कि हमें कौन सी फॉर्म को कहाँ यूज़ करना होता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की सबसे पहले बात करते हैं। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ सबसे पहले होता है जब हम लोग प्रेजेंट का इनडेफिनिट सेंटेंस बनाते हैं, चाहे वो इंटरोगेटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, वहाँ पर हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करना पड़ता है। जब वो सिंपल सेंटेंस होता है तो कहीं कहीं पर एस या ई एस लगता है। कहाँ पर एस लगता है, कहाँ पे ई एस लगता है, ये हम प्रेजेंट इंडेफिनिट सेक्शन जब पढ़ेंगे तो वहाँ पर इस चीज़ को समझेंगे। बट यहाँ पे हमें अभी ये पता हो कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम कहाँ यूज़ करते हैं। वर्ब की सेकेंड फॉर्म की बात करें, यानी पास्ट पार्टिसिपल जिसे हम कहते हैं, तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म सबसे पहले प्रयोग होता है जब भी हम पास्ट का इंडेफिनिट सेंटेंस बनाते हैं। तो ये बात आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है कि वर्ब की सेकेंड फॉर्म का सिर्फ सिंगल यूज़ वर्ब के रूप में तभी होता है जब वो पास्ट का इनडेफिनिट सेंटेंस हो।
जिसमें सब्जेक्ट के तुरंत बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाई जाती है, जिसे हम लोग बोलते हैं पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस। और दूसरा यूज़ सेकंड फॉर्म का तब होता है जब हम कहीं पर किसी एडजेक्टिव के तौर पे यूज़ करते हैं, बट आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पर सेकंड नहीं बल्कि थर्ड फॉर्म का रूप बदल जाता है ये, तो एडजेक्टिव के रूप में भी होता है। तो बेसिकली ये कहा जाए कि वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ कहाँ है, तो वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ सिर्फ और सिर्फ पास्ट के इंडेफिनिट सेंटेंस में होता है। फिर थर्ड फॉर्म की बात करें तो थर्ड फॉर्म वर्ब का जो होता है उसे हम लोग हैज़, हैव और हैड के जस्ट बाद यूज़ करते हैं। देन दूसरी कंडीशन होती है कि पैसिव सेंटेंस में हम लोग is, am, are, was, were, will, shall इन सब के बाद भी यूज़ करते हैं। तो हर एक का एक कंडीशन होता है, उस कंडीशन को फॉलो करते ही हमें उसको लिखना होता है और वो कंडीशन क्या है, कैसे हमें फॉलो करना है, ये आप हर एक सेपरेट सेक्शन में समझ पाएंगे जब प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंसेस पढ़ेंगे, जब प्रेजेंट के कॉन्टीन्यूअस सेंटेंस पढ़ेंगे, ऐसे ही फ्यूचर का और पास्ट के कॉन्टीन्यूअस या इंडेफिनिट सेंटेंसेस पढ़ेंगे, तब आपको क्लियर होगा कि कहाँ पर कौन सी वर्ब की फॉर्म यूज़ करना है। तो आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में हम इसके नेक्स्ट एपिसोड देखेंगे और आगे समझने की कोशिश करेंगे कि हमें वर्ब का यूज़ सही तरह से और सही जगह पर कैसे करना है, तब हमारी आगे चीज़ें स्ट्रांग होंगी। तो आज आप जितने भी वर्ब देखा है आपने और आपके बुक जो भी आपके पास मौजूद है उसमें से आप वर्ब की फॉर्म्स को याद करें। एवरी डे टेन याद करेंगे तो काफ़ी कुछ आपके पास में प्रिपेयर हो जाएगा, जिससे आपके लिए आसानी होगी नेक्स्ट टाइम से किसी सेंटेंस को सॉल्व करना, उसे हिंदी में इंग्लिश में ट्रांसलेट करना हिंदी से। तो ये चीज़ तभी आसान होगी जब आपको वर्ब की फॉर्म अच्छे से याद होगी। तो आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एक ऐसे ही नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.